गहरी बातें समझने के लिए गहरा होना पड़ता है, गहरी बातें समझने के लिए गहरा होना पड़ता है, और गहरा वही होता है जिसे गहरी चोट लगी हो, जिसे गहरी चोट लगी हो। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के हमारे सभी वीडियोज को जरूर से देखते आ रहे होंगे पूरे के पूरे सीक्वेंस में, ठीक है। तो दोस्तों, इसके पहले हम आपको पढ़ा रहे थे टेंस टॉपिक, और टेंस टॉपिक के या इस सीरीज़ में हम जितने भी कॉन्सेप्ट आपको सिखा रहे हैं, चाहे वो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का हो या किसी भी टॉपिक का हो, सिर्फ और सिर्फ उसी टॉपिक की, उसे रूल्स और कॉन्सेप्ट की चर्चा हम आपसे कर रहे हैं वीडियो सेशन के माध्यम से, जो आपके एसआई मेंस में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो जो मोस्ट प्रोबेबल है, जिससे क्वेश्चन के आने की सर्वाधिक संभावना है, हम सिर्फ और सिर्फ उन्हीं तथ्यों की, उन्हीं चीज़ों की चर्चा आपके साथ कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो इसी सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं। इसके पहले टेंस पार्ट वन और पार्ट टू हमने आप सभी को प्रोवाइड करा दिया है। अब यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं टेंस पार्ट थ्री की, जिसमें हम लोग फ्यूचर एंड डिफरेंट से जुड़े हुए कॉन्सेप्ट को सीखेंगे और देखेंगे कि इससे किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए करते हैं और यदि इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप इसको कैसे डील करेंगे, ठीक है। चलिए, तो इस वीडियो सेशन को हम लोग आगे बढ़ाते हैं फटाफट, लेकिन आगे बढ़ाने से पहले छोटा सा मैसेज आप सभी को जो देना है उसको हम देते चले। तो सबसे पहले हम आपको बताते चले कि CGSI mains और ADEO का जो बैच है वो आपके चार सेंटर्स पे को, COCO के अर्थात Competition Community के चार सेंटर्स पे ये बैच आ रहा है। कब से आ रहा है भाई? तो ये बैच आ रहा है आपके थर्टीन ऑफ मार्च से। कहाँ कहाँ आ रहा है? रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, चारों सेंटर्स पे। मॉर्निंग के बैच की टाइमिंग है आपके सात से साढ़े नौ और इवनिंग के बैच की टाइमिंग है आपकी छः से साढ़े आठ, ठीक है। चलिए, अब ये जो मैसेज था यहाँ पे ओवर होता है। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे टेंस की। जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको हेडिंग दिखाई दे रहा है फ्यूचर एंड डिफरेंट। क्या दिखाई दे रहा है? Future and different. अब देखिए, फ्यूचर का कोई भी टेंस हो, सबसे पहले फ्यूचर एंड डिफरेंट का ये स्ट्रक्चर है आपके सामने, ठीक है। अब फ्यूचर एंड डिफरेंट का सीधा मतलब क्या होता है, इसको आप ठीक से समझिए। फ्यूचर एंड डिफरेंट का सीधा मतलब होता है कि आप यूज करेंगे शैल या विल। क्या यूज करेंगे? शैल या विल का यूज करेंगे और इसके साथ हमेशा और हमेशा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म की यूज करेंगे। यदि ऐसा कहीं भी आपको स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है तो ये स्ट्रक्चर होता है आपके फ्यूचर एंड डिफरेंट का। किसका होता है दोस्तों? तो ये स्ट्रक्चर होता है आपके फ्यूचर एंड डिफरेंट का, राइट। चलिए, अब जरा यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे भी आपको यही सारी चीज़ें दिखाई दे रही है। सेंटेंस नेगेटिव है तो नॉट लग गया, लेकिन फिर भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है इंट्रोगेटिव हो गया तो सेल will beginning में आ जाएगा, ठीक है। सेल will जो है सब्जेक्ट के पहले आ जाएगा, लेकिन इसके साथ आपको हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही देखने को मिलेगी, ठीक है। कोई भी दूसरा फॉर्मेट आपके एग्जाम में देखने को नहीं मिल सकता। बात को ठीक से समझिएगा। अब आप में से कुछ बच्चों के साथ यहाँ पे एक छोटा सा और कंफ्यूजन होता है, सर हम कैसे समझें किसके साथ सेल लगाएंगे, किसके साथ विल का प्रयोग करेंगे, ठीक है।
आइए ये भी हम आपको समझाते हैं। देखिए यदि आप प्रोनाउन पढ़ते हैं तो प्रोनाउन में हम लोगों को पढ़ने को मिलता है आई, इसके बाद मिलता है वी, फिर मिलता है यू, ठीक है, ये सेकंड पर्सन होता है। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं ही, इसके बाद पढ़ते हैं सी, इसके बाद पढ़ते हैं इट और फिर पढ़ते हैं यहाँ पे दे, ठीक है। और इसके बाद एक और वर्ड हम लोग पढ़ते हैं वन, और इनके अलावा बाकी जितने वर्ड हैं सबके सब नाउन होते हैं, ठीक है। प्रोनाउन में यही सब हम लोगों को पढ़ना है। तो ये जो आई और वी होते हैं इनको हम लोग क्या कहते हैं, इनको हम लोग कहते हैं फर्स्ट पर्सन। क्या कहते हैं बच्चों, इनको हम लोग कहते हैं फर्स्ट पर्सन, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट पर्सन होता है यानी कि आई और वी जो है सिर्फ और सिर्फ इसी के साथ हम लोग यूज़ कर सकते हैं सेल का, सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन का सीधा मतलब किससे है, फर्स्ट पर्सन का मतलब हो गया आई और वी से, आई और वी से। तो हम लोग आई और वी के साथ ही, केवल और केवल आई और वी के साथ ही सेल का प्रयोग कर सकते हैं। आई और वी इन दोनों शब्दों को हम छोड़ दें तो इनके अलावा बाकी जितने भी वर्ड होते हैं, चाहे वो नाउन हो या प्रोनाउन हो, कोई भी नाउन हो कोई भी प्रोनाउन हो, किसी भी पर्सन का हो, सबके साथ क्या यूज़ करना है, सबके साथ यूज़ करना है हम लोगों को विल। क्या यूज़ करना है, तो बाकी सभी के साथ हम लोगों को यूज़ करना होगा विल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये आशा करते हैं कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। सेल के बारे में आपको कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप सिर्फ इतना याद रखिए, आई के साथ सेल, वी के साथ सेल, बाकी सब के साथ विल, बाकी सब के साथ क्या लगाना है, विल लगाना है। इस बात को याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये तो था हमारा फ्यूचर एंड डिफरेंट का स्ट्रक्चर, ठीक है, जिस पे आधारित हम लोग ट्रांसलेशन वगैरह पढ़ते आ रहे हैं बचपन से। अब इनके अलावा आगे बढ़ते हैं। देखिए हर टेंस में, चाहे वो प्रेजेंट हो, पास्ट हो या फ्यूचर हो, हर टेंस के चार चार टाइप्स होते हैं। जैसे हम प्रेजेंट की बात करते हैं तो present indefinite, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसी प्रकार से पास्ट की बात करते हैं तो past indefinite, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। कुछ इसी प्रकार से फ्यूचर की बात करते हैं तो फ्यूचर में भी ऐसा ही हम लोगों को देखने को मिलता है, future indefinite, future continuous, future perfect और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस। इन चारों के स्ट्रक्चर आप जरा ध्यान से देखिएगा। यहाँ देखिए सेल विल के साथ क्या दिखाई दे रहा है, कम कम क्या है भाई, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सेल विल के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म, अर्थात इसका टेंस हो गया फ्यूचर इंडिफरेंट। क्या हो गया, इसका टेंस हो गया फ्यूचर इंडिफरेंट। अब दोस्तों आप में से कुछ बच्चों को लगेगा कि सर ये कैसे आप डिसाइड कर लेते हैं कि ये किस टेंस में है, क्योंकि आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिनकी इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा वीक हो, तो उनको भी परेशान नहीं होना है बच्चों, उनके लिए हम आपको उपाय बताते हैं क्या करना होगा आपको। देखिए हमारे Competition Community का एक और ऐप है, और वो ऐप कौन सा है भाई, तो आप यूट्यूब पे जाइएगा, यूट्यूब पे टाइप कीजिएगा COCO एसएससी। क्या टाइप करेंगे आप, COCO एसएससी टाइप करेंगे, ठीक है। और इसमें जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे आप चले जाएंगे इस, इस चैनल को जैसे ही आप खोलेंगे यूट्यूब पे जाके, ठीक है, COCO एसएससी लिखे या Competition Community एसएससी लिखे, स्पेस देके, ठीक है। ये COCO एक साथ रहेगा और ये एसएससी रहेगा स्पेस देके, ठीक है। एसएससी के बीच में कोई स्पेस नहीं रहेगा, COCO और एसएससी के बीच में यहाँ पे एक सिंगल स्पेस आपको दे देना है।
तो COCO एसएससी या Competition Community एसएससी आप खोल लीजिएगा, उसमें चल जाइएगा आप लाइव पे या प्लेलिस्ट में, ठीक है। वहाँ पे आपको टेंस हमने पढ़ाया और टेंस को कैसे आप पहचानेंगे ये तरीका हमने आपको सिखा रखा है। तो ऐसे बच्चे, ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा वीक है, जो ऐसे सेंटेंसेस को पढ़ के इसका मीनिंग भी नहीं समझ पाते, लेकिन फिर भी आपसे टेंस, वॉइस, नरेशन के क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। ये सारा तरीका हम आपको बता रहे हैं कैसे बनेगा भाई। तो सबसे पहले आपको टेंस पहचानना आना चाहिए। टेंस पहचानने के लिए क्या करेंगे, तो आप यहाँ पे चले जाइएगा, यहाँ पे जाके आप टेंस टॉपिक खोल लीजिएगा। टेंस का जो फर्स्ट और सेकंड लेक्चर है आप उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। फर्स्ट और सेकंड लेक्चर में हमने बच्चों आप सभी को टेंस को आइडेंटिफाई करना सिखाया है, ठीक है। तो फर्स्ट लेक्चर को एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार आप जरूर से देखिएगा। उसको देखने से आपको फ़ायदा ये होगा कि किसी भी सेंटेंस का, चाहे वो सेंटेंस एकदम छोटा सा हो या कोई सेंटेंस तीन चार लाइन में दिया हुआ हो, बड़ा से बड़ा सेंटेंस हो, किसी भी सेंटेंस का टेंस और वॉइस आप देखते के साथ आसानी से पहचान लेंगे कि इसका टेंस क्या है, इसका वॉइस क्या है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आप टेंस पहचानना सीख लीजिएगा। अब यहाँ पे चूंकि हम उतने डिटेल में जाके आपको टेंस को पहचानना नहीं सिखा रहे हैं, इसलिए आपको यहाँ पे थोड़ी सी जो दिक्कत जा सकती है, तो इस दिक्कत से बचने का तरीका हम आपको बता रहे हैं। यहाँ से टेंस का पार्ट वन देख लेना, ठीक है। फिर आप में से कुछ बच्चों को वॉइस और नरेशन में दिक्कत जाएगी, ठीक है। तो वॉइस और नरेशन के जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, वॉइस और नरेशन के जो क्वेश्चन आपके, अ, एसआई मेंस एग्जाम में पूछे जाएंगे, उसमें जो आपको दिक्कतें जा सकती है, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको इसी Competition Community Channel पे चले जाना है और वहाँ पे पहले आप ये सब देख लीजिएगा, टेंस के सारे सीक्वेंस को आप खत्म कर लीजिए इसके बाद, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, तो आप चले जाएंगे Competition Community Channel में, और Competition Community Channel में जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, सी एच एस एल लिखा हुआ मिलेगा। सी एच एस एल वाले सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पे आप देखिएगा आपको पढ़ाया गया वॉइस और नरेशन क्या मिलेगा, यहाँ पे आपको वॉइस और नरेशन मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे वॉइस और नरेशन मिल जाएगा, आप इसको उठा के पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे इस तरीके से हमने आपको बताया, ठीक है। यहाँ भी मिल जाएगा और यहाँ भी मिल जाना चाहिए, ठीक है। COCO एसएससी पे भी मिल जाना चाहिए, दोनों में जहाँ मिल जाए आप देख लीजिएगा, दोनों चैनल पे मिल जाए दोनों चैनल को देख लीजिएगा, ठीक है। इससे क्या होगा कि नरेशन और वॉइस से आपके क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। नरेशन और वॉइस एक ऐसा टॉपिक है, टेंस, सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिसको इग्नोर किसी भी एग्जाम में कर पाना असंभव है। तो कोई भी आपका एग्जाम हो जिसमें इंग्लिश पूछा जाता हो, इंग्लिश एक सब्जेक्ट के रूप में उसमें शामिल हो, पूछा जाता हो, उसमें नरेशन से, वॉइस से, सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट से और टेंस से क्वेश्चन नहीं पूछे जाए, ये संभव ही नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इन चीज़ों का यूज़ कर लेना, इनका सहारा ले लेना है, आप टेंस को पहचानना सीख जाएंगे। जैसे अभी हम आपको यहाँ पे ये सिखा रहे हैं कि इन सब का टेंस क्या क्या है। तो जैसे यहाँ पे हमने अभी आपको बताया कि इसका टेंस है फ्यूचर एंड डिफरेंट, ये आप कैसे डिसाइड करेंगे, ये सारी बातें हमने आपको COCO एसएससी चैनल पे बता रखी है, ठीक है।
अब यहाँ ये, ये देखिए सेल विल हो गया, सेल विल के साथ ये भी ई भी हो गया, ये हो गया आपका वर्ब का फोर्थ फॉर्म। ये है फ्यूचर कंटिन्यूअस, ये क्या है, ये है फ्यूचर कंटिन्यूअस। फिर आगे बढ़ते हैं, ये देखिए सेल will, cell will के साथ हैव, हैव के साथ क्या गया वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो याद कीजिए दोस्तों हमने आपको क्या बताया था, हैव फैमिली के साथ, हैव फैमिली के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म आए, हैव फैमिली के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म आए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे परफेक्ट। क्या बोलेंगे, परफेक्ट बोलेंगे। अब ये प्रेजेंट में है, जैसे हैव कहाँ पे है, प्रेजेंट में है, तो सिर्फ ये होता है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म होता तो इसको हम लोग बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट, लेकिन यहाँ पे सेल विल के साथ है तो इसको बोलेंगे फ्यूचर परफेक्ट। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, ये देखिए सेल will, cell will के साथ हैव, हैव के साथ ही आ गया वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये भी क्या है, ये भी है वर्ब का, वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये भी है फ्यूचर परफेक्ट, ये भी कहाँ है, ये भी है फ्यूचर परफेक्ट। ठीक से बातों को समझिएगा। तो फ्यूचर के भी चार टेंस होते हैं, इंडिफिनिट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। ठीक है, बात समझ में आ गई। इन चारों में से किसी भी टेंस में दिया गया हो, लेकिन ये जो चारों टेंस होते हैं, ठीक है, फ्यूचर के भी ये चार टाइप्स होते हैं। अब ये जो चार टाइप्स हैं आपके एग्जाम में और आप ही के एग्जाम में नहीं, ऑलमोस्ट हर एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्वेश्चन रहता है सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर इंडिफरेंट से। किससे रहता है, फ्यूचर इंडिफरेंट से रहता है। तो अब इनके आगे हम निकलते हैं, ये केवल आपको इंट्रोड्यूस करने के लिए था। अब यहाँ पे निकलते हैं फ्यूचर इंडिफरेंट से क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, और इसको जानने के लिए आप थोड़ा सा इसके पहले वाले वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। ठीक है, उसमें आप क्या करेंगे भाई, तो उसमें आप ध्यान दीजिएगा, उसमें आपको क्या करना है, क्या करना है उसमें। तो याद कीजिए हमने आपको लास्ट वीडियो में, इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको क्या क्या पढ़ाया था भाई, तो हमने आपको लास्ट में पढ़ाया था पास्ट परफेक्ट। क्या पढ़ाए थे, पास्ट परफेक्ट। और पास्ट परफेक्ट में हमने आपको आफ्टर और बिफोर का यूज़ करते हुए सेंटेंस के में जो एरर आपके पूछे जाते हैं, आफ्टर बिफोर का यूज़ करके आपके सेंटेंस में जो एरर वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि पास्ट परफेक्ट का जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है, आफ्टर और बिफोर पे मुख्य रूप से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी चर्चा हमने आपके साथ करी थी। ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन उसका ऐसा भी था जिसमें ना तो आफ्टर था और ना ही बिफोर था, ना तो आफ्टर था और ना ही बिफोर था, फिर भी उसके क्वेश्चन को हम लोग कैसे बनाते हैं ये भी हमने आपको सिखाया था। ठीक है, तो इसका जो रूल है, कॉन्सेप्ट है, कुछ हद तक, कुछ हद तक, बहुत ज़्यादा नहीं, कुछ हद तक उस पास्ट परफेक्ट के सिमिलर है। कैसे सिमिलर है, आइए सीखते हैं। देखिएगा कि दो फ्यूचर के सेंटेंस हो गए। इसके पहले जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो हमने आपको बताया, ठीक है, यहाँ पे बताने का तात्पर्य उद्देश्य हमारा ये था कि फ्यूचर का कोई भी टेंस हो, फ्यूचर का कोई भी टेंस हो, चाहे वो इंडिफिनिट हो, कंटिन्यूअस हो, परफेक्ट हो या परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, आप सब में देख पा रहे हैं, सब में हम लोग क्या करते हैं, सेल विल का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, सब में सेल या विल का प्रयोग तो करेंगे ही करेंगे, चाहे वो कंटिन्यूअस हो, परफेक्ट हो, परफेक्ट कंटिन्यूअस हो या इंडिफिनिट ही क्यों ना हो।
अब हम लोग सीख रहे थे और हम आपको बता रहे थे कि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं सिर्फ और सिर्फ इनडिफरेंट से। किससे? सिर्फ और सिर्फ इनडिफरेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब ये जो इनडिफरेंट के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, इससे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आइए हम इसकी चर्चा आपके साथ करेंगे। अब कैसे करना है भाई, जरा ध्यान से देखिएगा। इसमें क्वेश्चन पूछा कैसे जाता है, अब ये आपके मन में एक ख्याल आना चाहिए। देखिए देखिएगा जरा ध्यान से यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे आपको कुछ वर्ड भी लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, इनका यूज़ भी करना है हम लोगों को, कैसे यूज़ करना है ये भी हम सीखेंगे और इनका यूज़ करके ही आपको क्वेश्चन दिया जाता है और इन्हीं कॉन्सेप्ट का यूज़ करते हुए, इन्हीं शब्दों का यूज़ करते हुए आप इन क्वेश्चन के एरर को, फीलर को या सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को बनाएंगे भी। कैसे और क्या है ये जरा ध्यान से देखिएगा। अब जरा ध्यान से देखिए, ये दो सेंटेंस आपको दिखाई देंगे, दो सेंटेंस आपको दिखाई देंगे और दोनों ही सेंटेंस होंगे फ्यूचर के। फिर से ठीक से समझिएगा बच्चों, जैसे हमने आपको पास्ट परफेक्ट में बताया था कि दो पास्ट के सेंटेंस आपको दिखाई देंगे, किसके? दो सेंटेंस होंगे और दोनों पास्ट के होंगे, ठीक है। बीच में, बीच में कंजक्शन आफ्टर या बिफोर का प्रयोग किया गया होगा, या, या फिर सेंटेंस के बिगिनिंग में यहीं पे आफ्टर या बिफोर का प्रयोग किया गया होगा और इसके बाद यहाँ पे आपको दो सेंटेंस पास्ट वाले दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। ऐसा करके हमने आपको बताया था। इन द सेम वे यहाँ पे आपको दो सेंटेंस दिखाई देंगे और दोनों ही सेंटेंस होंगे किसके? फ्यूचर के। दोनों ही सेंटेंस किसके होंगे? फ्यूचर के होंगे। और बीच में आपको ऐसे कुछ वर्ड दिखाई देंगे, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे छोटा सा वर्ड हम ले रहे हैं आपके सामने इफ का। किसका ले रहे हैं? इफ को ले रहे हैं। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये सेंटेंस के बिगिनिंग में आएगा तो इसके बाद ये दोनों सेंटेंस आ जाएंगे फ्यूचर इंडिफरेंट के। यदि ये बीच में आएगा तो इसके पहले एक फ्यूचर का सेंटेंस होगा, इसके बाद में एक फ्यूचर का सेंटेंस होगा, लेकिन ये दोनों सेंटेंस बात किसकी करेगा? फ्यूचर की करेगा। दोनों में सेंस किसका इंक्लूड होगा? फ्यूचर का सेंस इंक्लूड होगा। अब जरा ध्यान से देखिएगा, हम लोगों का ग्रामर कहता है कि यदि दो फ्यूचर के सेंटेंस एक साथ आए, यदि दो फ्यूचर के सेंटेंस एक साथ आए, दो फ्यूचर के सेंटेंस का प्रयोग एक साथ आपको करना हो, एक साथ लिखना हो, बताना हो, सुनाना हो, समझाना हो, तो, तो वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद लिखा जाएगा, फिर से थोड़ा सा स्लो कर रहे हैं, वो सेंटेंस यदि दो फ्यूचर के सेंटेंस एक साथ आए तो वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद लिखा जाएगा। अब ये टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड क्या होता है, सबसे पहले कंडीशन समझिए क्या होता है। कंडीशन का मतलब क्या होता है, तो कंडीशन का मतलब होता है शर्त। क्या होता है कंडीशन का मतलब क्या होता है? कंडीशन का मतलब होता है शर्त, ठीक है। तो ऐसा कोई भी सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद शुरू हो, तुरंत बाद शुरू हो, उसमें हम लोग क्या करेंगे, उसमें शैल या विल का प्रयोग नहीं करेंगे। तो फिर यहाँ पे आप कंफ्यूज है, सर कैसे समझें कि कौन सा वर्ड टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड है। अब इसको ठीक से समझिएगा।
हम आपसे कहें जब तक तुम मुझे, जैसे आपने एक क्या बोलते हैं, और हमारे आपके देश के जो स्वतंत्रता सेनानी थे उनका एक कोट था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। जरा ध्यान से देखिए, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो मैं तुम्हें आज़ादी कब दूंगा? जब तुम मुझे खून दोगे। बात समझ में आ रही है? कंडीशन बताया जा रहा है, जब तक कि आप हमें आदेश नहीं करेंगे मैं आपको कुछ भी नहीं करूंगा। ठीक है, बात समझ में आई। जब तक आप हमसे रिक्वेस्ट नहीं करेंगे मैं आपकी मदद नहीं करूंगा। जैसे आप कभी किसी कोचिंग में जाते हैं, ठीक है, तो जब तक कि आप वहाँ पे पूरा का पूरा फीस सबमिट नहीं करते हैं, जब तक आप वहाँ पे एडमिशन नहीं लेते हैं, तब तक आपको उस कोचिंग की जो बुनियादी सुविधाएं हैं वो आपको प्रदान नहीं की जाती हैं। हाँ या ना, बात समझ में आई। तो ये कंडीशन है, पहले फी आपको डिपॉजिट करना है तभी इंस्टीट्यूट वाले क्या करते हैं, आपको बुनियादी सुविधाएं प्रदान करते हैं, कोचिंग क्लासेस आपको प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, दो चार डेमो तो कोई भी दे देता है, ठीक है, तो डेमो का कुछ होना जाना है नहीं, बात समझ में आ रही है। डेमो तो बच्चे यूं ही ले लेते हैं, लेकिन डेमो में वो सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं मिलती, जैसे कि बुक्स है, बैग्स है, पूरे के पूरे वीडियो लेक्चर हैं, या पूरा का पूरा जो ऑफलाइन क्लास है वो आपको डेमो में नहीं मिलता। उसके लिए दो चार क्लास करने के बाद आपको फिर कहीं ना कहीं एडमिशन लेना ही पड़ता है। बात समझ में आ रही है। तो ये क्या है, ये कंडीशन है। ठीक है, जब तक कि आप लौटेंगे तब तक मैं अपना ये काम कर चुका रहूँगा। जरा ध्यान दीजिएगा, जब तक आप लौटेंगे, लौटेंगे कब? फ्यूचर में, तब तक मैं अपना ये सारा काम कंप्लीट कर चुका रहूँगा। बात समझ में आ रही है? दोनों बातें किसकी हो रही है? फ्यूचर की हो रही है। छोड़ दो भाई, तुमको कुछ नहीं समझ में आ रहा हो तो छोड़ दो। मर्डर फिल्म का गाना आप सुने होंगे, ठीक है, मर्डर फिल्म वही मल्लिका शेरावत वाला, ठीक है। अब जरा याद कीजिए, उस फिल्म का एक गाना था, अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम। अब आपको याद आ गया होगा, सर जो कह रहे थे कि मर्डर का है, ये मर्डर का नहीं है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं है, गाना चाहे कहीं का भी हो, आप कंडीशन समझिए। अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे, मिल जाओ कब? फ्यूचर में। जमाना कब छोड़ेंगे? फ्यूचर में। बातें समझ में आ रही है। अगर तुम मिल जाओ, कंडीशन बता रहा है, मिलोगे तभी जमाना छोड़ेंगे, नहीं मिलोगे तो जमाना नहीं छोड़ेंगे। बात समझ में आ रही है? बातें समझ में आ रही है ना? इसी तरीके से अब इसको कॉपी पेन पे कैसे समझेंगे, एग्जाम में इस गाने से हम कैसे क्वेश्चन बनाएंगे, आइए हम आपको यही सिखाने वाले हैं। जरा ध्यान दीजिएगा। ये इफ क्या कर रहा है, इफ का मतलब क्या होता है? यदि या अगर, मतलब ये क्या करता है, कंडीशन बताता है। यहाँ देखिए अनलेस, ये भी क्या करता है, कंडीशन बताता है, जब तक कि नहीं, लेकिन इसका प्रयोग करते हैं कंडीशन बताने के लिए। अनटिल का मीनिंग भी वही होता है, लेकिन इसमें होता है जब तक कि नहीं, समय के संदर्भ में। किस संदर्भ में? समय के संदर्भ में इसका यूज करते हैं। सपोज यानी कि माना कि, ठीक है, सपोज हो, इन केस हो, दोनों का मीनिंग सेम है। सपोज, इन केस और इफ, इन तीनों का मीनिंग सेम है।
इसीलिए सपोज के साथ इफ़ का प्रयोग नहीं होता, इफ़ के साथ सपोज का प्रयोग नहीं होता, सपोज के साथ इन केस का प्रयोग नहीं होता, इन केस के साथ इफ़ का प्रयोग नहीं होता। अर्थात ये देखिए, ये इफ़ है, ये सपोज है, इफ़ है, सपोज है, इन केस है, इन तीनों का मीनिंग क्या होता है? सेम होता है। इसलिए इन तीनों वर्ड का प्रयोग कहीं भी किसी भी सेंटेंस में एक साथ नहीं किया जाता। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो आपको भी ऐसा नहीं करना। When, when का मतलब क्या है? जब। ठीक है, तो व्हेन का मतलब जब, जब भी, कभी, वेन एवर, ऐसे कोई भी शब्द आपको कहीं भी दिखाई दे, मुख्य रूप से आपके एग्जाम में ज़्यादातर जो वर्ड दिखाई पड़ते हैं वो इनमें से तीन ही वर्ड हैं। कौन कौन से वर्ड हैं? तो पहला इफ आपको दिखाई देगा, अनलेस दिखाई देगा, ये दिखाई देगा। कुछ और ज़्यादा पूछ ले तो सपोज के साथ इफ दे देगा या सपोज के साथ इन केस दे देगा, तो ज़्यादा ज़्यादा यहाँ तक आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, तो हम बता भी सिर्फ उतना ही रहे, ऐसे ढेर सारे वर्ड होते हैं, लेकिन हम बताएंगे भी सिर्फ उतना ही जितना आपके एग्जाम में रहेगा, जिसके बाहर आपके एग्जाम में नहीं रहेगा वो हम आपको नहीं बताने जा रहे हैं। ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है? क्योंकि एक तो इंग्लिश से आप ऐसे ही परेशान रहते हैं, त्रस्त हैं, और ऊपर से और बहुत सारा रूल एंड रेगुलेशन हम आपको समझाना शुरू करें, आप और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ऐसा कंफ्यूजन नहीं करना है, कम से कम पढ़ना है और ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में सही सही बना के आना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ज़रा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या होगा। तो ये इफ़ या तो सेंटेंस के बीच में रहेगा दोनों के बीच में, या इफ़ के बाद ही दोनों सेंटेंस रहेंगे, और दोनों सेंटेंस किसके हैं? फ्यूचर के। अब हमारे आपके मन में एक क्वेश्चन अराइव अराइज होना चाहिए, हमारे आपके मन में एक क्वेश्चन उठना चाहिए, स्वाभाविक है सर फ्यूचर का है तो दोनों में शैल विल का प्रयोग होना चाहिए, लेकिन दोनों में शैल विल का प्रयोग नहीं होगा। दोनों ही सेंटेंसेस में शैल विल का प्रयोग आप नहीं कर सकते। फिर प्रश्न उठेगा तो सर हम कैसे समझे किसमें शैल विल का प्रयोग होगा और किसमें शैल विल का प्रयोग नहीं होगा? सर ये मुझे कैसे पता चलेगा? अब आइए हम आपको बताते हैं। देखिए कैसे, देखिए यहाँ पे जो रूल था वो रूल ये कहता है कि ये जो टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड हैं, ये जो टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड है, इफ, अनलेस, अनटिल, ठीक है, in case, suppose, when, whenever, ठीक है, बात समझ में आ रही है, so long as, as long as, as soon as, ऐसे जितने भी वर्ड हैं इनमें से किसी भी वर्ड के तुरंत बाद, जैसे यहाँ पे ये जो सेंटेंस आएगा, यहाँ पे ये जो सेंटेंस आएगा, ऐसे किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद जो हमारा पहला सेंटेंस होगा, उस फर्स्ट वाले सेंटेंस में, उस पहले वाले वाक्य में हम शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे। किसका प्रयोग नहीं करेंगे? शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे। अर्थात यहाँ पे इस वाले पार्ट में शैल या विल का प्रयोग आप कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। इस वाले पार्ट में शैल या विल का प्रयोग आप कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। यहाँ भी गलत और यहाँ भी गलत, ठीक है। लेकिन इसके पहले वाले पार्ट में, इसके पहले यहाँ ये जो पार्ट है इसमें आप शैल या विल का प्रयोग कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। यहाँ पे शैल विल का प्रयोग आप कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। आमतौर पे यहाँ पे किया हुआ आपको दिखाई पड़ता है, आमतौर पे यहाँ पे शैल विल का प्रयोग किया हुआ दिखाई पड़ता है।
आमतौर पे हम लोग इस वाले पार्ट में शैल विल का प्रयोग करते हैं, आमतौर पे हम लोग इस वाले पार्ट में भी शैल विल का प्रयोग करते हैं, लेकिन इस वाले पार्ट में शैल विल का प्रयोग कभी भी संभव नहीं है। इस वाले पार्ट में कभी भी शैल विल का प्रयोग संभव नहीं है। दूसरे शब्दों में आप इसको कैसे समझेंगे, आइए ये भी सीखें। दूसरे शब्दों में मोटे तौर पे आप समझिए कि ऐसे ये जितने भी वर्ड आपको यहाँ पे ऊपर लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, इनमें से कोई भी वर्ड आपको कहीं भी लिखा हुआ दिखाई दे, ठीक है, इनमें से कोई भी वर्ड आपको कहीं भी लिखा हुआ दिखाई दे, इसके तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस लिखा गया होगा उसमें हम लोग शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे, उसमें हम लोग शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, कभी भी नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन इनके पहले यदि कोई सेंटेंस लिखा गया हो, इनके ठीक पहले यदि कोई भी सेंटेंस लिखा गया उसमें शैल विल का प्रयोग किया गया हो तो भी सही है, शैल विल का प्रयोग नहीं किया हो तो भी सही है। अब यदि शैल विल का प्रयोग नहीं किया हो तो लिखेंगे किसमें? शैल विल का प्रयोग जैसे हमें यहाँ पे नहीं करना है, ठीक है। इन कंडीशनल वर्ड के तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस आएगा यहाँ पे शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे, तो आखिर ये फ्यूचर की बात को एक्सप्रेस कैसे करेगा सर, ये तो हमें बताइए। यहाँ पे फ्यूचर के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का, या यूज करते हैं वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का, अर्थात प्रेजेंट एंड डिफरेंट का यहाँ पे प्रयोग करते हैं, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं। यानी कि यहाँ पे हम लोग ऐसे इन सभी वर्ड्स के बाद ये जितने भी वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं, इनमें से कोई भी वर्ड आपको कहीं भी दिखाई पड़े, इनमें से कोई भी वर्ड आपको कहीं भी दिखाई पड़े, तो इनके तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस लिखा हुआ रहेगा उसमें हम लोग शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे। वहाँ पे हम लोग या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करेंगे। अर्थात इसके बाद आने वाले इन सभी शब्दों के बाद जो पहला सेंटेंस लिखा जाएगा उसको हम लोग लिखते हैं हमेशा और हमेशा प्रेजेंट इंडिफरेंट में। किसमें? प्रेजेंट इंडिफरेंट में। और प्रेजेंट इंडिफरेंट का सीधा मतलब है या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, या डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। बातें समझ में आ गई, सिर्फ इसी का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे जो शैल विल आता है, ये शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म तो रहेगा ही, क्योंकि शैल विल के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। शैल विल के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। तो यहाँ पे शैल विल के साथ आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म मिलेगा, यहाँ पर भी आपको शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म मिलेगा। बात समझ में आ रही है? या यहाँ पे भी आप देखेंगे कभी-कभी शैल विल का यूज नहीं होगा, यहाँ पर भी कभी-कभी या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग होगा या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का। यहाँ पर भी शैल विल के साथ कभी-कभी वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग मिलेगा या शैल विल का प्रयोग यहाँ भी देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ भी कभी-कभी आपको सिर्फ और सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म यहाँ भी देखने को मिल सकता है, यहाँ भी देखने को मिल सकता है। शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यहाँ भी मिल सकता है और यहाँ भी मिल सकता है। बात को ठीक से समझिएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा तो भी सही है, शैल विल नहीं लिखा हो सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म लिखा हो तो भी सही है। यहाँ पर भी शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा हो तो भी सही है, शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं लिखा हो सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म लिखा हो तब भी सही है। बात समझ में आ गई क्या? एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ले लीजिए। जैसे हमने आपसे कहा अगर तुम मिल जाओ, if I, if I shall get you, if I shall get you, I, I shall leave, leave the world, leave the world. जरा ध्यान दीजिएगा इस सेंटेंस में आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है और यहाँ पे होना क्या चाहिए था। यहाँ पे देखिए ये आपको कंडीशनल वर्ड दिखाई दिया, कंडीशनल वर्ड के तुरंत बाद ये पहला सेंटेंस हुआ, ये दूसरा सेंटेंस हुआ, ठीक है। तो हमने आपको क्या बताया था, इस कंडीशनल वर्ड के तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस लिखा जाएगा उसमें शैल विल का प्रयोग हम लोगों को नहीं करना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, शैल विल का प्रयोग नहीं करेंगे। इन केस मान लीजिए यहाँ पे आई नहीं लिखा होता, आई के स्थान पे ही लिखा होता, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा होता मान लीजिए ही विल गेट, ऐसा लिखा होता। यहाँ भी लिखा होता ही और ही के साथ यहाँ भी लिखा होता ही विल लीव, ठीक है। तो यहाँ पे ही विल लीव तो सही हो जाता, ही विल लीव सही हो जाता, लेकिन यहाँ पे इस विल को काटने के बाद यहाँ पे गेट नहीं लिखेंगे। अब क्या करना होता है, इस गेट में हमें एस लगाना होता। बात समझ में आ रही है, क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर। बात समझ में आ गई बच्चों। और गेट में जैसे गेट क्या है, तो गेट है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और हमने आपको बताया था टेंस के फर्स्ट पार्ट में ही बता रखा है, हमने आपको प्रेजेंट एंड डिफरेंट में बताया था। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ, और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस ऐड करने से वो बन जाता है सिंगुलर। कैसा बन जाता है, सिंगुलर बन जाता है। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हमेशा और हमेशा होता है प्लूरल। ये हमने आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी बताया था, ठीक है। चलिए, तो ऐसा आपको करना चाहिए। अब इन सभी को सीखने समझने के बाद अब हम लोग चलते हैं यहाँ से कुछ दिए गए क्वेश्चन को बनाने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि क्या हम लोगों ने जो सीखा है उस पर आधारित कुछ प्रश्नों को हम लोग बना पाते हैं या नहीं बना पाते। तो आइए यहाँ से सीखना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए, they attend a meeting in Chicago this weekend. इस वीकेंड में, वीकेंड यानी कि इस वीक जो शनिवार रविवार होगा, शनिवार और रविवार को क्या बोलते हैं हम लोग, वीकेंड बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो इस वीकेंड जो शिकागो होगा, शिकागो में कोई मीटिंग होगी, उस मीटिंग में वो अटेंड करेंगे। तो उस मीटिंग को या तो वो अटेंड करेंगे, हम मीटिंग को अटेंड करेंगे यानी बात हो रही है फ्यूचर की। अब यहाँ देखिए ये क्या लिखा हुआ है, दे लिखा हुआ है, तो दे के साथ क्या है, अटेंड, ठीक है। तो अटेंड के माध्यम से आप इसको एक्सप्रेस कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे कोई टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड नहीं है, तो बेहतर है कि आप इसको शैल विल के साथ यूज़ करके एक्सप्रेस करें, शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करके आप यहाँ पे फ्यूचर के सेंस को एक्सप्रेस करें, वो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है।
अब आ जाइए यहाँ पे देख लीजिए दे अटेंड, तो आपको बताना था कि इसमें चेंज हम लोगों को कहाँ पे करना है, एरर कहाँ पे है, तो इस वाले पार्ट में एरर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे आपको टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड दिखाई दे दिया। अब जैसे ही यहाँ पे टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड दिखाई दे दिया, आगे पढ़िए और सेंस को चेक कीजिए। दे आर गोइंग आउट, वे लोग क्या हो रहे हैं भाई, तो बाहर जा रहे हैं, ठीक है, जाने दीजिए। श्योरली वी विल, यहाँ देखिए ये फ्यूचर वाला सेंटेंस हो गया, ये सेकंड सेंटेंस है, इसमें देखिए सेल विल के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया गया है, ठीक है। अर्थात यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना होगा या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। अब चूंकि ये जो दे है ये हमारा सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, सब्जेक्ट प्लूरल है, इसलिए हमें यहाँ पे यूज करना चाहिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। कौन सा फॉर्म, तो हमें यहाँ पे यूज करना चाहिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। बात समझ में आ रही है, तो फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, यहाँ पे फिफ्थ फॉर्म का यूज नहीं करेंगे। और यहाँ पे देखिए आर गोइंग लिखा हुआ है, यानी कि ये कंटिन्यूअस सेंस में लिखा हुआ है, तो कंटिन्यूअस की यहाँ पे जरूरत नहीं, यहाँ पे प्रेजेंट एंड डिफरेंट की जरूरत है। तो आ जाइए आर गोइंग की जगह इसका फर्स्ट फॉर्म क्या होगा, तो फर्स्ट फॉर्म होगा गो। क्या होगा, फर्स्ट फॉर्म होगा गो। तो आ जाइए चेक कर लीजिए, यहाँ पे देखिए गो आउट, यहाँ देखिए वर गोइंग, ये पास्ट कंटिन्यूअस हो गया। वेंट, वेंट क्या है भाई, वर्ब का सेकंड फॉर्म ये हो गया पास्ट एंड डिफरेंट, तो ये गलत हो गया। और नो सब्स्टिट्यूशन पहले नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, ये जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है ये पहले से ही गलत है, ठीक है। तो ये भी नहीं, ये भी नहीं होगा। Option number A cancel, B cancel, C cancel. तो क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, क्वेश्चन का आंसर बनेगा इसका ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगले क्वेश्चन में फिर से देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, इफ दिखाई दे रहा है। अब क्या करना है भाई, आगे बढ़िए। द इकोनॉमी फेल्स, यदि इकोनॉमी क्या होता है भाई, असफल हो जाता है, फेल कर जाता है। दिस ईयर, इस साल यदि इकोनॉमी फेल कर जाता है, इट रिफ्लेक्ट, इट रिफ्लेक्ट, ये देखिए यहाँ पे एरर मिल गया, it reflect badly on the government. तो हमने आपको क्या बताया था कि जो टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड है इसके तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस लिखा जाएगा उस पहले वाले सेंटेंस में हम लोग सेल विल का प्रयोग नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सेल विल का प्रयोग नहीं किया गया है। और हमने आपको बताया था कि यहाँ पे या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फेल में लगा दिया एस, तो ये हो गया वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ठीक है। क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट क्या है, इकोनॉमी। इकोनॉमी क्या है भाई, सिंगुलर है, ठीक है। इकोनॉमीज होता तो उसके साथ हम लोग यूज करते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। चूंकि ये सिंगुलर है इसलिए इसके साथ हम सिंगुलर वर्ब, वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करेंगे, इसलिए यहाँ पे फिल्म एस लगा हुआ है। तो ये वाला पार्ट तो हमारा करेक्ट हो गया। अब इसके आगे हमने आपको क्या बताया था कि इसके आगे जो सेकंड पार्ट आएगा उसमें हम लोग सेल विल के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग कर सकते हैं, या सेल विल का प्रयोग नहीं करना हो तो सिंपली वहां पर भी हम लोग या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका सब्जेक्ट क्या है, इट है, इसका सब्जेक्ट इट है, तो यहाँ पे सबसे पहले रिफ्लेक्ट तो आएगा नहीं।
अब इट के साथ यदि यूज करना हो, यदि हमें शैल विल का प्रयोग नहीं भी करना हो तो हमें रिफ्लेक्ट में कम से कम एस लगाना होगा, तो इस वाले पार्ट में गलती हो गई, ठीक है। अब आ जाइए चेक कर लीजिए, यहाँ पे इट रिफ्लेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, इट रिफ्लेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इस वाले पार्ट में एरर था, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ये वाला ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। ज़्यादा बेहतर होता कि हम लोग इसको ऐसे लिखते हैं, हम लोग क्या लिखते हैं, it will, it will reflect, क्या लिखते हैं, इट विल रिफ्लेक्ट, या तो हम ऐसा लिखते हैं या फिर हम लिखते हैं इट रिफ्लेक्ट्स, क्या लिखते हैं, इट रिफ्लेक्ट्स, ऐसा हम लोग लिखते हैं। इन दोनों में से किसी का प्रयोग आप कर देंगे, दोनों का दोनों यहाँ पे सही माना जाएगा। बात समझ में आ गई। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा दोस्तों, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन फिर से ये रहा आपके सामने। यहाँ पे फिर से आप देखिए, आपको फिर से टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड आपको दिखाई दे रहा है। तो इफ क्या भाई कंडीशनल वर्ड है, ये कंडीशन को बताता है, टाइम को नहीं बताता है, ठीक है। अब यहाँ देखिए फिर से आगे यू विल अप्रोच, क्या मिला, यू विल अप्रोच मिल गया। अब जरा फिर से ध्यान दीजिए, तो टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद जो भी पहला सेंटेंस आता है उस पहले वाले सेंटेंस में हम लोग शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग नहीं करते हैं। पहले वाले सेंटेंस में किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद जो भी पहला सेंटेंस आता उसमें हम लोग शैल विल का प्रयोग नहीं करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, तो इस वाले पार्ट में हम लोग या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे वाले पार्ट में देखिए शैल विल के साथ यहाँ पे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग कर लिया गया है, तो शैल विल के साथ यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आए तो भी सही है, शैल विल के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग नहीं किया गया हो, सिंपली वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया गया हो यहाँ पे, या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया हो तो भी सही है। प्लूरल सब्जेक्ट होगा तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का यहाँ पे प्रयोग होता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये वाला पार्ट, सेकंड वाला पार्ट तो हमारा करेक्ट है, इसमें हमें कुछ करना भी नहीं था। ये क्वेश्चन दरअसल सेंटेंस इंप्रूवमेंट का है, इसीलिए आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इफ के बाद और अप्रोच के पहले वाला जो पार्ट है ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है। तो ब्रैकेट में लिखा हुआ जो पार्ट है इसमें ग्रामर की गलतियां हैं, तो इसको हमें सुधारना होगा। सुधारने के लिए नीचे दिए गए जो विकल्प है इनका यूज़ करना होगा। यदि ये जो ब्रैकेट में दिया गया पार्ट है, ये जो सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है, यदि ये ग्रामेटिकली करेक्ट है तो हमारा आंसर बनता है नो इंप्रूवमेंट। अब ये जो ब्रैकेट में दिया गया इंप्रूवमेंट का पार्ट है ये पहले से ही गलत है, ऑलरेडी गलत है, तो नो इंप्रूवमेंट तो होगा नहीं। ऑप्शन नंबर फोर पहले कैंसिल हो गया। अब आ जाइए चेक करें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। अब देखिए इसका सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है यू, तो यू को क्या मानते हैं, प्लूरल मानते हैं, तो प्लूरल है तो इसके साथ वर्ब का फिफ्थ फॉर्म का यूज करेंगे क्या, नहीं करेंगे। अब किसका यूज करना होगा, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का। किसका यूज करना होगा, सिर्फ और सिर्फ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना होगा।
आ जाइए चेक करें। यहाँ पे देखिए यू के साथ ये क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ये देखिए आर अप्रोचिंग, ये गलत हो गया, क्यों? क्योंकि ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। ये देखिए विल बी अप्रोचिंग, ये भी क्या है, ये भी वर्ब का फोर्थ फॉर्म है और शैल विल के साथ है, इसलिए ये फ्यूचर कंटिन्यूअस है। तो इसका वर्ब का फोर्थ फॉर्म होने के कारण ये नहीं आएगा, वर्ब का फोर्थ फॉर्म होने के कारण ये नहीं आएगा, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा फिर से आपके सामने। इसमें देखिए क्या करना है, यहाँ पे फिर से देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, कंडीशनल वर्ड दिखाई दे रहा है। कंडीशनल वर्ड के बाद देखिए ये अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, अर्थात ये इंप्रूवमेंट का पार्ट है। यहाँ पे देखिए इस एम आर के साथ लिखा हुआ है to meeting, is M R के साथ टू मीटिंग। हमने आपको क्या बताया, इस कंडीशनल वर्ड के तुरंत बाद दो सेंटेंस आपको दिखाई देगा। तो पहला सेंटेंस ये रजिस्ट्रार तक, ठीक है, और इसके बाद दूसरा देखिए आई शैल डिस्कस, तो यहाँ देखिए शैल विल के साथ आ गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये पार्ट सही हो गया। तो इस पार्ट में क्या करना होगा, इस पार्ट में हमें शैल विल का प्रयोग नहीं करना होगा, इस वाले पार्ट में हमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करना होगा। यही हम आपको बार बार सिखाते आ रहे हैं आज के इस वीडियो सेशन में, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, तो इफ के साथ क्या लिखा है, आई, आई के साथ हम किसका यूज करते हैं, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कैंसिल हो गया। अब क्या यूज करेंगे, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। तो मेन वर्ब क्या है, मीट है, ठीक है। तो एम टू मीटिंग के जगह हमें क्या यूज करना होगा, मीट का प्रयोग करना होगा, ठीक है। अर्थात ये जो अंडरलाइन किया गया पार्ट था ये पहले से गलत था, पहले से गलत था, तो नो इंप्रूवमेंट आंसर में होगा नहीं, ठीक है। अब आ जाइए हम लोग ढूंढे कहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म गिवन है। तो ये देखिए हैव के साथ मेट, मेट क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो ये कैंसिल गलत हो गया। यहाँ देखिए वुड के साथ लिखा है मीट, तो वुड के साथ मीट का प्रयोग नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, वुड क्या है भाई, वुड है हमारा मॉडल ऑक्सिलरी, मीट क्या है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो वुड के साथ है इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। और ये मीट क्या है, ये हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो हमें सिंगल केवल वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना था, किसी मॉडल वर्ब का प्रयोग यहाँ पे नहीं करना था, इसलिए ये गलत हो गया। अब करेक्ट आंसर बना इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा बना, ऑप्शन नंबर बी बन गया। नेक्स्ट, अब आज के फ्यूचर एंड डिफरेंट के कॉन्सेप्ट को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, ठीक है। एक बार फिर से आपको रिमाइंड करवाते चले, आपका एस आई मेंस का और ADEO का जो बैच है वो थर्टीन ऑफ मार्च से शुरू हो रहा है आपके चारों सेंटर्स पे, Competition Community के चारों सेंटर्स पे, रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, जिसमें सुबह के बैच की टाइमिंग होगी सात से साढ़े नौ और शाम के बैच की टाइमिंग होगी छः से साढ़े आठ, ठीक है। तो मिलते हैं इसके बाद हम लोग अपने अगले कंडीशनल सेंटेंस में। कंडीशनल सेंटेंस से भी आपके क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे, नहीं पूछे जाए ऐसा संभव नहीं है, ठीक है। तो कंडीशनल सेंटेंस के साथ हम लोग मिलते हैं अपने वीडियो सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।